वेइ वासे देंगाइस के अश्वाब सब्लोग वेकम बैक टुमाइच चैनल फैंसमेक्स गेहिमर और आज आप देखी सकते हैं कि मैंने रीडीमर को अपग्रेड कर रैंक अपग्रेड कर दिया है जिसे उसकी अश्की ट्वैलों चीकिए और मैंने उस पे जैलिन रेक्स लग लिया है और साथ में मैंने रीडॉक्स के ओपर येम रैफल एट लगा लिए है क्योंकि रीडॉक्स एक्चलियों उसकी अबलीटी बहुत लो रेंजड एबलीटी है इसलिए उसी वज़े से मैंने रीडॉक्स पर कोई लॉंग रेंज गन लगाने का जो अपना फैसला है कि या क्योंकि मुझे मैचेस में बहुत प्रॉब्लम्स होते थे लॉंग रेंजेस गन्स अच्छे है रीडीमर और मैंने रीडीमर का कलर भी चेंज कर दिया है प्राइमरी में ग्रे है और सेकेंडरी मैं इधिंग सो क्रिम्शन है क्रिम्शन या टर्कॉईश हमारा स्काइश सब्सक्राइब और स्काइश शेप ऐसा ही कुछ है वह मैं पात चुका है वहाप एक स्काइश इप है जिसमें शायद हमारे दोस्त खेल रहे होंगे उनकी टीम अल्रेडी जो अपना बी कंट्रोल पॉइंट है उस पर धावा बोल चुकी है भाई इजी किल भाई यहापर उपर एक बंदा बैठा है शिरिसली भाई वो क्या हाइट पर गया था ओह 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 ओके भाई हमारा जैलिन ड्रैक आज कल सई खेल रहा है एक दो मोपिक वेपन है बस इसकी रोए रेंज थोड़ी सी लो है बस यही प्रॉब्लम है ओ ना जी ना भाई किसने किया था यह भाई किसने किया यह ओ शिवम रुख जा भाई बस्वाई वाई जा बस्वारा थास बढ़ तो मुख और बस्वाई लोचहाई लोग्या he is यह बंदा कौन है भाई यह राइफल हमारी सरी ओपी गन है भाई भाई यार यह लोग भाई मिनी गन कौन ले रखा है अपनी टीम में भाई मिनी गन टैन ले रखा है भाई सही यह अपना फिलिंग्स करकर मार रहा है भाई कहाँ पर यह वला बंदा अच्छा इंसाइड एरिया पर है इसी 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 अच्छा इसी भाई मेरे दोहजार एक्ष्पी है डबल किल हुआ अपना क्या हुआ है मुझे नहीं पता मल्टी किल हुआ है क्या हुआ है पत्सा मल्टी किल हुआ है कर नो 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 मेरे को एक भी गोली नहीं लगनी चीए भाई मरना मैं तो जाओं गई को ओ ओ ओ ओ ओ ओ बज गया मैं मैं बज गया मैं बज गया रीडीमर और घोस्ट ओके रीडीमर वैसे तो भाई बहुत सही में के ओके स्काइशिप 11 न्यू मैप न्यू मैच वह यह प्लेन सही है वह यह कभी उड़ता नहीं पर दुए बहुत छोड़ता है नीचे भाई रीडीमर की स्पीड भी अच्छी है अबिलीटी भी अच्छी है हां बस उसकी एच्च पी उतनी अच्छी नहीं है यह बात है भाई थैंक यू फॉर पुशिंग मी सन अफ गोकू सन गोकू है उसका नाम पर हम सौन गोकू बोलेंगे भाई यहां पर पका कोई चड़ा है भाई चुंकन चंकन यह कौन है भाई आडों नो दिस मैं भाई आडों नो हूँ मैं को थोड़ी दिर के लिए लगा मैं नीचे गिरूँगा आहां वैर डान ओपी ब्रो इजी किल भाई हमने अब तक वन खिल किया है हाँ थोड़ा अजीव लग रहे सुनकर आइनो क्या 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 गलती से दव गया रहे बिलिटी ओ सर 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 ओ माइगाड मैं बहुत सही बचाओ मैं बहुत सही बचाओ ने बहुत सही बचाओ भाई OMG मैं इदर उपर जा रहा हूँ I am going forward मैं इदर से attack करूँगा भाई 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 सही बचाओ मैं easy भाई easy easy इनका टीम का एक बंदा मर चुका है ओ है लियार seriously भाई oh no गलत घो गया मैं सवजा नीचे जाकर उपर जाओंगा वापस ability यूज़ करके पर जो करना था वो हुआ नहीं और जो हूना था वो हुआ नहीं भाई डबल की लो गया भाई मैं तो ability यूज़ करके मारूंगा और बज़िया है हाँ सब्सको सब्सक्राइब था यूज़ बाई तो वह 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 कंट्रोल पाइंट कैफ्चर करना भूल जा कौन है भाई यहां पर ओ यह वी आर्क टॉरेंट लेकर ही आया है पर मुझसे तो नहीं बच सकते भाई कि नो एंगें हाँ हो उसका ओके विन है हम लग सेकेंड होंगे लागा था भाई तीन स्काउट में आई तिंग सो जो अपना स्लिंग शॉट वह भी एक स्काउट में है कि कि ओके यह विगो बस मुझे अपनी जैवलिन रेक शीच की सिक्स की थोड़ी सी रेंज जो है वह बढ़ानी है मैक्सिमम में को इसको 90 मीटर्स करना है या फिर 80 मीटर्स क्योंकि वाई 65 मीटर्स बहुत कम है हुआ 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 है ना इंटी फाय में तो बंदे आई जाते भाई मैं बस एक बार लुक अप कर रहा थो हुआ है भाई सीधा उपर आऊंगा मैं भाई ने को किसी से कोई पंगाने लिया ना हुआ है यह पिछले बार हमारे साथ था मैंच में पर इस बार पता ने किस के साथ है भाई मैं सही टाइम पर सही में को स्पॉन किया हूँ भाई इसी को ट्रैक करते रहूंगा मैं यह चीटिंग है यार मैं इस साथ आजाता हूँ लेच सी कोई तो आए ओ भाई डरा दिया इसने में को थोड़ी देर के लिए यहे में को मारना था उसको मुझे मारना था वह यह सन गोकू थोड़ा प्रॉब्लम दे रहा है हमारे टीम को कि यह मुझे ऐसा क्यों लग रहा है खेली नहीं रहा है आ गलत थी भाई दो लोग आ रहे दो लोग आएंगे पटाक से कोई नहीं आ रहा है यार भाई दो बंदे मर रहा है ओके भाई आर यू सिरियस नेमेसिस भाई यह मर गया है कैसे तो भी करके यह मर चुका है भाई अब स्पॉन वतो ना अल्ड़री तस लोव मैं पतानी भाग भगा कर आया हूं इदर तक भाई भाई वह जैसी भार आया भाई उसको भाई सही शॉक्स शॉक्स शॉक्सर्प्राइज भाई इजी मैं इदर खड़ा हूं भाई मैं आयम हाइडिंग हाई लेवल ग्राउंड ले लो सीरियस मैं जाओंगा लगाता पर उसके पास कोई चांस नहीं हारने के अलावा रीडाक्स मोशली फर्स आ सकता है येस ओ ओ ओके सेकंड नेमेसिस अहां वाई नो मेडल्स इस ताइम ओके यहर वी आर वन्स अगें रीडीमर वाई रीडीमर बहुत सही में के यार यार लॉव इट भाई इसकी सबसे बेस्ट स्किन जो मेरको लगती है न वह मेरको लगती है वह इसकी बीच में काक रहती है वह वाली वह सबसे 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 स्किन है उसकी यह थोड़ा आगे आने चाहता था पर बाय चांस यह मर सकता है आगे आजा थोड़ा पीछे चला गया थोड़ा नहीं बहुत पीछे चला गया भाई यह बंदा मैं क्या करना चाहता है वाई टाइम रिवर्स भाई मैं चुपाँ भाई आर यू सीरियस मैं बिल्कुल गलती नहीं करना चाहता अपनी अबिलिटी यूज करने की मैं एक दम स्पीड में भाग रहा हूं भाई एक सेकंड वाच कर लो कितने लोग है बास अब इजी इजी गेम भाई इजी गेम अहां वाई थ्री केल्स हो चुके ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ हाव भाई वाई क्यों सर्प्राइस किल कर रहे है लोग भाई वाई सर्प्राइस किल्स गाइस भाई केल भाई भाई यह भी जाएगा भी रुख जा भाई आ अंदर गुज गया यह बज गया उसने शायद देख लिया कि एक एम राइफलर आ रहा है भाई वो मेरे से तो बिलकुल नहीं लड़ने का सुचेगा क्योंकि वाई मैं एक दम लेजेंडरी मेक्वित लेजेंडरी गनू नेरा टायर बहुत ही होपी है भाई तू मेरे साथ आई नहीं सकता मैं उसकी शील्ड एक बार में गयाब कर रहा हूं बज गया भाई नहीं बच सकता भाई तू भाई वो सोच रहा है मेरे पास आऊ नहीं आऊ भाई भाई ज्यादा ही टायम बेस्ट हो गया उस पर क्या बोलू लेस्ट गो इजी भाई उसका बंदा एक उधर है द्रीन बंदे उधर है इससे अच्छा ब्रिक्खाव स्पान करो जल्दी आओ भाई इजी काम करना है मुझे दोनों ने गार्डियन ले रखा है वाई पर उनके उसकोई चांस नहीं जीतनेगा क्योंकि हमारा अंड्रेड हो चुका है याई लेस्ट गो ओके अगें सेकेंड ओके तो लेस्ट क्लेम आर रिवॉर्ड्स एक और दो और क्रेट चीए थे वह समय है रीडीमर की हम लोग को ब्लूप्रिंट्स क्यों नहीं मिल रहे यार भाई रीडीमर ब्लूप्रिंट्स दे दो ओ रीडॉक्स का है रीडॉक्स के एट ब्लूप्रिंट्स है मेरे पास पर मुझे रीडॉक्स को अपग्रेड नहीं करना क्योंकि मैं रीडॉक्स को अपग्रेड करके क्या कर सकता हूं सबसे पहली बात रीडॉक्स अल्रेडी उसके उपर मैंने अपना ये लगा रखा है येम राइफल एट और कोई हेवी ड्यूटी गन है नहीं बेर पास जो मैं उसके लगाँ और इसकी स्पीड भी बढ़ती नहीं है और स्पीड बढ़ती है नहीं स्पीड उसकी बिल्कुल नहीं बढ़ती और वैसे भी अगर मैं वैसे भी अगर मैं क्या नहीं अभी लूँगा तो फिर मैं डायरेक्ट लूँगा भी कार्वाइन 10 10 भी है पर उसका एक्वेपलेमेट वन यह इसलिए मैं एट ही लूँगा डायरेक्ट और एट को ही अपग्रेड करूंगा और येस मैं डबल डेमेश चांस फाइपरसेंट मैं एम राइफल एट ही लूँगा क्योंकि वही एक बेस्ट गन है जो हम इस पर लगा सकते हैं क्या रीडॉक्स पर मैं थोड़ा थक चुका हूं और और कोई गन नहीं में को नहीं लग क्या रखना है क्योंकि अगर मैं शॉर्ट रेंज गन लगांगा तो थोड़ा स्लो टाइप और हो जाएगा तो चलेगा जायतिंग अब इस वीडियो में इतना ही मिलता आप लोग से अपनी नेक्स्ट वीडियो में तिल देन के लिए बाई बाई